दोस्तो आज मैं explain करने वालों Tomorrowland movie को जो कि एक science fiction movie है जो कि हमारी future को ले करके बनी हुई movie है जिसमें कि हम जानेंगे किस तरह की technology आने वाले बक्त में इस दुनिया में हो सकती हैं कहानी की सुरुवात 1954 में होते हैं जहां पर हम एक फ्रेंक बॉलकर नाम के एक छोटे से लड़के को देखते हैं जिसने एक उठने वाले जैक पैक बनाया होता है और वो उस जैक पैक का ट्राइल कर रहा होता है लेकिन उस जैक पैक में अभी भी कुछ कमी होती है जिसके पर अपने जैक पैक को ले जा सकते हो इसके वाद अगले दिन अपने जैक पैक को ले करके साइंस एक्जविशन में पहुंच जाता है जहां पर एक डैविड नाम का आदमी होता है डैविड फ्रेंक से पूछता है क्या यह जैक पैक मैंने बनाय डैविड उससे पूछता ह यह पूरी तरह से ठीक है जिस पर फ्रेंग सच बता दिता है और बताता है कि उसमें अभी भी थोड़ी बहुत कम है जिन्हें वो ठीक कर लेगा लेकिन डैविड उसके जैक पैक को रिजेक्ट कर देता है यहां पर एक लड़की भी होती है जिसका नाम एथीना होता है वो फ्रेंग के जैक पैक को देख करके काफी खुस होती है और उसमें दिल्चस्पी ले रही होती है रिजेक्शन के बाद फ्रेंग अकेला और उदास पैठा होता है तब ही वहां पर एथ देती है और Frank से कहती है कि वो उसका पीछा करें इसका ऐसा ही करता है और फ्रेंग यहां पर एक लेजरलाट फ्रेंक के बैच को स्कैन करती है जो उसे एथीना ने दिया होता है और स्कैन होने के तरंट बाद ही फ्रेंक की बोट नीचे जाने लगती है और बोट एक कमरे के सामने जा करके रुक जाती है इसके बाद फ्रेंक अपने जैक पैक को ले करके इसके अंदर चला जाता है और य इसके बाद ये रोड फ्रेंग के जैक पैक को ले लेता है और उसे पूरी तरह से ठीक कर देता है तभी यहाँ पर दो आदमी आने लगते हैं जिनने देख करके फ्रेंग नीचे गर जाता है फ्रेंग जब नीचे गरी रहा होता है तभी वो अपने जैक पैक को ठीक कर लेता ह और बच जाता है तभी वो देखता है उसके सामने एक नई दुनिया होती है इसके बास फ्रेंग अथिना के पास पूहं जाता है और उससे पूछता है यह कौन सी जजस का है अथिना बताती यह है टुमोरो लेंड फ्रेंग उससे पूछते तुम मुझे यहां पर क्यों लेकर आई हो अधीना बताती है असल में तुम बहुत ही जाता बुद्धिमान हो और तुमने खुद से एक जैक पैक बनाया है इसलिए तुम्हें टुमोरो लेंड ने चुना है असल में अ पर एली नामगी एक लड़की को देखते हैं जो नासा के एक स्टेशन को हैक कर रही होती है और उसमें चेड़खानी कर रही होती है असल में एली के पता नासा के एक साइंटिस्ट होते हैं और नासा का यह स्टेशन बंद होने वाला होता है इससे उनकी नौकरी जा रही हो तब ही पुलिस वाले उसका सामान देखते हैं, तब ही एली को उसमें एक पिन दिखाई देता है, जो कि उसी पिन जैसा होता है, जैसा कि एथिना ने फ्रेंक को दिया होता है, इसके वद एली जैसे ही इस पिन को छूती है तो, एली टुमोरो लेंड में पहुंचाती है, और जो कि टेक्नोलोजी से भरी हुई होती है, जहां पर सारी चीजे हवा में चल रही होती है, एली यह देख करके हैरान रह जाती है, लेकिन यहां कि लोग एली को नहीं देख सकते हैं, एली अब टुमोरो लेंड में घूमने लगती है, तब ही वो देखती है कि उसके पिन के पीछे एक रिवर्स टाइमर चल रहा होता है, क्योंकि यह एक रिकॉर्डिंग होती है, तब ही पिन का टाइमर खतम हो जाता और एली बापस से धरती पर आ जाती है, इसके बाद एली अपने फादर को इस बैस के बारे में बताती है, जब उसके फादर उस बैस को छूते है तो वो टुमारू लैंन के बारे में और जाना चाहती है इसके ऐसिझे खर आती ही एली उस एडरेस पर पहुंच जाती है और ये एक सौप होती है इसके बाद एली सौप के ओनर से पिन के बार में पूछते है जिसके बाद सौप के ओनर पिन को देख करके हैरान रहा जाते हैं और वो एली से पूछते हैं आकर तुम्हें ये पिन कहां से मिली और ये पिन तु एली बताती है उसे नहीं पता क्योंकि वो पिन उसके सामान में थी जब एली कुछ नहीं बता पाती है तभी ये दौनों एली पर अटेक कर देते हैं लेकिन तभी यहां पर एथीना आगा जाती है और वो इन दौनों को मारने लगती है और उसके बाद इनके सिर को उकाड़ देती है तभी हम देखते हैं कि ये दौन रोबोट्स होते हैं इसके बाद एथीना एली को लेकर एक गाड़ी में बैठ जाती है और इस गाड़ी को लेकर के जाने लगती है ये सब देखकर के एली बहुत जादा है रहा जाती है क्योंकि उसे एथीना के बारे में भी कुछ भी नहीं पता हो था इसके वारत एथीना बताती है जो पिन तुमारे सामाने में था वो मैंने ही रखा था और जो तुमने टोमोरो लेंड को देखा बो सब कुछ असली था अब हम देखते के एथीना अभी भी पहले ही जैसी हो थे हो वो बिल्कुल भी नहीं वजली होती है, क्योंकि असल में एथिना भी एक रोबोट होती है, इसके बाद एथिना एली से कहती है, हमें टुमोरो लेंड में तुमारी जरूरत है, क्योंकि तुम बहुत इंटेलिजेंट हो, एथिना बताती है, सालों पहले में एक लड़की को भ हमारी तरह ही बहुत ही जादा इंटेलिजेंट था लेकिन उसने कुछ ऐसी चीज बना दी जिसके बाद उसे टुमोरो लेंड से निकाल दिया गया था अब हमें उसे भी ले करके जाना होगा क्योंकि वह अभी धरती पर रहता है इसके बाद एथिना एली को फ्रेंक के घर के स इसके बाद एली घर के दरवाजी पर पहुंचती है और अपना पिन कैमरे में दिखाती है और रेंक से पूछती है कि वह टुमोरो लेंड किस तरह से जा सकती है फ्रेंक कहता है टुमोरो लेंड जैसी कोई जगह है ही नहीं वह उसके लिए मना कर देता है लेकिन एथिना न बाहर आ जाता है और वो एक डिवाज की मदस से इस मसीन को वर्फ में जमा देता है इसी बीच में एली उसके घर के अंदर घुच जाती है और दरवाजी को बंद कर लेती है अब एली फ्रेंक से कहती है वो तभी दरवाजी के खोलेगी जब फ्रेंक उसे टुमोरो लेंड ले जाएगा इसके लिए फ्रेंड मान जाता है और वो अंदर आ जाता है तभी एली एक कमरे में जाकर के देखती जहां पर बहुत सारे मॉनिटर्स चल रहे होते हैं और उन पर धरती के तवाए की तस्वीरें आ रही होती है इसके बाद एली फ्रेंक से पूछती यह सब क् भबिस्या और धरति साठ दिनों के बाद में नश्ट होने वाली है लेकिन एली इसे मानने से इंकार करते थी जैसे ही एली इसे इंकार करती यह स्क्रीन पर धरती के खत्म होने की पर coalition में कमी आ सकता है तभी फ्रेंक के घर पर कुछ रोबोट आयाते हैं और वो इन दोनों पर अटक करने लगते हैं जिसके बाद फ्रेंक एली को लेकर के एक बात रूम में जाता है और वास्ट टब में बैण जाता है तभी यह बाट टब देखती देखती है कैपसूल में बड़ल जाता ह जिसके बाद ये बाट टव हवा में लॉंच हो जाता जिसके बाद में ये टव पासी के एक तालाब में जा करके गरता है असल में फ्रेंक ने इस सब के त्यारी पहले से ही कर रखी होती है तभी यहां पर एथीना आयाती है और वो इन दोनों को अपने गाड़ी में बिठा करके ले जाने लगती है इसके बाद हम देखते हैं कि फ्रेंक एथीना पर गुस्वा होता है इसलिए वो अभी भी उससे बात नहीं कर रहा होता है असल में जब एथीना फ्रेंक को टुमोरो लेंड में ले करके गई थी तब फ्रेंक को एथीना से प्यार हो गया था लेकिन एथिना ने अपने रोबोट होने की सच्चाई उससे चुपाई थी जिसके बद जब फ्रेंग को उसकी सच्चाई पता चली तो उसका दिल तूट गया था इसके बाद फ्रेंक एथिना से कहता है तो हमें टुमॉरो लेंड ले चलो जिस पर एथिना कहती है कि अब वो टुमॉरो लेंड नहीं जा सकते क्योंकि वहाँ जाने कि सारे राश्ते बंद हो चुके हैं क्योंकि उसे भी टुमॉरो लेंड से निकाल दिया गया है इसके बाद ये तीनों एक जगह पर पहुंँ जाते हैं जहां पर फ्रैंक ने टेलिपोर्टेशन मशीन को बनाया होता है जिसकी मदद से ये तीनों टेलिपोर्ट होते हैं और आइफिल टावर पर पहुंँ जाते हैं क्योंकि यह ऐसी जगह चाहते थे जहां पर यह सांती से अपने एक्सपेरिमेंट कर सकें फ्रेंक बताता है यह आइफिल टावर कोई टावर नहीं है यह एक डिवाइस है जिसकी मदस से हम टुमोरो लेंड में जा सकते हैं कि इन बैग्यानिकों ने इमर्जनसी के बक्त वहां जाने के लिए इसे बनाया होता है जिसके बाद में फ्रेंक एक स्विच को ऑन कर देता है जिसके बाद में आइफिल टावर दो इससों में बटन लगता है और आइफिल टावर के नीचे से एक बड़ी सी मस्च निकलने करता है और वो स्विचा जाता है और में वहां नीकाल दिया जिसके वाद में बताता आज है कि वह अभी धर्थी को बचा सकते हैं करता है तो तौन इसे को नहीं नहीं देख लेते इसके बाद इन तीनों लेकर करे एक टावर में पहुंच जाता है जहां पर फ्रेंग के द्वारा बनाएगी टाइम मसीन होती है और एली इस मसीन को बड़ी ही आसानी से आपरेट करने लगती है जिसके बाद एली धरती के बविस्टी को देखती है और वो देखती है कि 60 दिनों के बाद में धरती पूरी तरह इसे खत्म होने वाली है लेकिन एली को फिर भी बिस्वास नहीं हो रहा होता है इसके बाद एली धरती के अलग-अलग जगाओं को देखने लगती है लेकिन फिर भी हर जगाए पर तवाई हो रही होती है लेकिन एली फिर भी इस बात को नहीं मानती है और गुस्य में वहा बैटकर कि वहाँ पर वविस्टि कैसे देख रहे थे जो यहाँ पर टूमरो लेंड में यह मसीन दिखा रही थी तब बताता यह मसीन धर्ती पर कुछ अलग तरह की फ्रेक्वेंसी भेज रही हो थी इसलिए मैं धर्ती पर बैठ करके उन फ्रेक्वेंसी को कैप्चर कर लेता जिससे के मैं वविस्टे को देख रहा था अब एली समझ जाती है और वो फ्रेंक से कहती हमें इस मसीन को नश्ट करना होगा क्योंकि ये मसीन जो फ्रेक्वेंसी भेज रही है वो इंसानों के दिमाग में भी जा रही जिससे के इंसान मान चुका है कि धर्ती साथ दिनों सब्सक्राइब प्रेक्वएंसी को धर्ती पर ब्हुएज रही है कि्योंकि धर्ती करता है क्योंकि धर्ती के नश्ट होने के बाद में ऊपदो retro लेंड जैसे ही ध्रती को बनाना चाहता है जो देखड़ उसकी बात नहीं मानता है उनलरेक्वेंग सरोदिक से लड़ने लग इसे उपर ले जा और इसे time machine में डाल देना जिसके बाद वो नश्ट हो जाएगी जब alley bomb को ले करके elevator के जरिये उपर जा रही होती है तभी elevator फिर से नीचे आने लगता है अब time bomb भी activate हो जाता है जिसके बाद में ethina time bomb को धर्ती का portal कोल करके धर्ती पर फैंक देती है जिसके ब विट्व अपने गश्चाफ्रेंक को मानने की कोज़िच करता लेकिन अथीना बीच में आकर के फ्रेंक को बचा लेते लेकिन अथिला ओफ घायल होती और वो मरने वाली हो थी है लेकिन उससे पहले वो Makinsf say मुझे पता है जब मैं तुम्हो में यह टॉमोरो और लेंड पर पहले वाल लेकर के आई थी तब तो मुझसे प्यार करने लगे थी और मैं भी उस समय बहुत जादा अजीब फील कर रही थी जो मेरे सिस्टम ने पहले कभी फील नहीं किया था इसके बाद में एथीना अपने आपको सेल्फ डिस्ट्रेक्शन मोड पर अक्टिवेट कर देती है और अब वो एक बंब बन चुकी होती आप एथीना के तो मुझे मैच तुम मुझे उपर ले जाकर पर मसीन पर फैक देना जिसरी समयद्धाWow जाता है इसके बाद में धरती पर जाने वाली फ्रेक्वेसी बेंद हो-जाती है। जिसरी welche वाद में धरती खे कुष यहां पर ले करके आजाती है क्योंकि बोई एक साइंटेस्ट होते हैं इसके बाद में फ्रेंक और एली तुममरों लेंड को अपरेट करते हैं और धर्ति के साथ में वहां की टेक्निलोजी को बाटने लगते हैं और यहीं पर इस मुवी का अंत होता है आपको मुवी की explanation कैसी लगी कमेंट करके जरूर बतानों उस वीडियो के लिए एक लाइक जरूर शेक कर देना